पाँच अगस्त को अयोध्या में भूमि पूजन के कार्यक्रम में सीटिंग अरेंजमेंट में बदलाव किया गया है। पहले जहां पर संस्कृत विभाग की ओर से प्रदर्शनी लगाई जानी थी, वहां अब नहीं लगाई जाएगी, बल्कि उस जगह पर 600 लोगों के बैठने की व्यवस्था की जाएगी। बताया जा रहा है कि ये फैसला संतों की शिकायत के बाद लिया गया। संतों को आयोजन में शामिल न हो पाने पर अपनी उपेक्षा का मलाल था। पहले आयोजन स्थल पर केवल 200 लोगों के बैठने की व्यवस्था जो है वो की जा रही थी, लेकिन संतों की शिकायत के बाद उनके बैठने की व्यवस्था जो है की गई है। और ये तस्वीरें जो दिखा रहे हैं, देखिए कितनी मनमोहक तस्वीर है, किस तरह से सुरक्षा चाक चौबंद है, एक एक गाड़ी की तलाशी जो है वो ली जा रही है। पाँच अगस्त ऐतिहासिक दिन सुनहरे अक्षरों से लिखा जाएगा इतिहास में, कह सकते हैं कि ये दिन यादगार रहने वाला है। किस तरीके से अयोध्या नगरी कह सकते हैं तैयार है पाँच अगस्त के लिए, जिस दिन आधारशिला रखी जाएगी और मंदिर निर्माण का कार्य जो है वो शुरू हो जाएगा और सुरक्षा भी पूरी तरीके से चाक चौबंद है। कह सकते हैं कि तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है, क्योंकि तीन अगस्त तक मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि तीन अगस्त मानकर चलिए पूरे अयोध्या को स्वच्छ बनाना है, ये भी हमारा मिशन होना चाहिए, इसे मिशन के तौर पर करना चाहिए, क्योंकि कोरोना काल चल रहा है तो तमाम बातों का ख्याल रखना होगा, चाहे वो सोशल डिस्टेंसिंग हो या जो चीज़ें अनिवार्य हैं वो करनी होंगी। लेकिन इस भूमि पूजन की गूंज जो है वो दूर दूर तक सुनाई दे और ख़ासकर दो दिन जो दीपोत्सव का कार्यक्रम है उसकी पीछे की वजह भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बताई कि दीपावली सीधे तौर पर राम से जुड़ती है और कहानी भी जो है वो सीधे तौर पर राम से जुड़ती है। तो दीपावली जब भी कहीं देश देश विदेश किसी कोने में मनाया जाए तो सीधे लोगों के जहन में अयोध्या का चित्र जो है या अयोध्या की तस्वीर उभर जाए।